बैया पूछ रहे हैं मुस्लिम लोग चिलम क्यों फोगते हैं इसका भी सवाल सही है क्योंकि मुस्लिम लोग ग्यान देते हैं कि सराब हराम है तो मुस्लिम लोग खैने गुटका और मंच पर बैठके चिलम क्यों फोगते हैं इसका जवाब दिया जाना चाहिए तो इसमें में पर नोगलेज रखता है था कि मतलब एक शांती ने मिलते था एक भगवान को मानने में, पूजा करने में. हमारी तब लाड़ में एक मर्राश हूं, हमेर तमिलाड बोलते हैं, बालाजी अमिर भगवाने और कार्थिक गरिब भगवाने, तो इसे में शेहमत नहीं था, फिर आच्छाने मेरे को ना क्रिष्टिन दोस लोग मिले, फिर उन लोग के साथ में प्रेयर करने के लिए जाता था, प्रेयर में जाता था, प्रेयर करता था, बोत अनंद लगा, अच्छा लगा, फिर बाइबल में कूद पढ़ने लगा, उसमें भी बोत जगे में बयानने ह होता है कि दिल ने मानता है, इस आले सलाम बोलते हैं, मानता है ने कि वो खुदा है, फिर में साती साती हमारे महले में मुसल्मान दुस लोग भी है, फिर उन लोग एक आयत पढ़के मेरे को तर्जुमा बताया, कुल वाल्ला हुआत, अल्ला उसामत, लम्यलित, वालम्यूलत, वालम्या कुणलहु कुफवना है, तो इसमें में बहुत सहमत हुआ, क्योंकि ना शरीर है, ना माबाप है, ना रूप है, बहुत अच्छा लगा मेरे को, तंडा लगा, यह वा दो नजजर तीन के पहले, फिर म में दो नजर चार में धायक फोरन कल्मा पढ़ा के इसलाम कभूल किया, मुसल्मन हुआ, अब यह है, मैं मुसल्म होने के बद में इतना नौलेज नहीता, जानकारी नहीता, अरा सवाल यह है, इतना नौलेज नहीता, फिर भी मैं द्रिंग करता था, फिर बहुत लोग होता है, मेरी दिल कहता है कि नशा तो सब नशा होता है, सिगरेट हो, गंजा हो, छिलीम हो, कुछी भी चिज़ हो, नशा तो नशा होता है, मेरी मौला में जो मुझे मना करते हैं, वह आफिज मौला नो लोग दम मारते हैं, यह नशा है कै नहीं है, सही है कै गलत है? माय साइब का सवाल है अलहम्दलिल्ला हिंदू मदभ में शांती नहीं थी तो बाद में इसायत कबूल की पहले अच्छा लगा बाइबल पड़ी तो पता लगा काफी गड़बड है छोड़ दिया फिर मुसल्मान दोस्त ने कहा एक सुरत पड़ी सुरह इखलास और इतना छोड़ दिया अलहम्दलिल्ला अभी वो पूछना चाता एक सवाल कि कुरान मजड में लिखाय का नशा हराम है तो नशे के साथ साथ पीना चरस गांजा ये भी हराम है क्या कुरान मजड में लिखाय सुरह माइदा में सुरह नमर पाच आयत नमर नबे में या लजीन आमनों इननम खमर में लिखाय सुरह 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 मे इससे दूर रहो ताकि आप सफलता पाओ तो कुरान मजीद में लिखा है कि नशे वाली चीज इननमल खमरोल मैसुरो गैंबलिंग, जुआ खिलना फॉच्छून टेलिंग और अल्ला के लावा किसी और की अबादत करना, बुद्परस्ती ये चारों चीज हराम है आपका सवाल था, कि नशा सिर्फ शराब में है क्या पीना, चरस, गांजा में भी जहां तक के नशे की चीज है कोई भी नशे की चीज, चाए विस्की हो या बियर हो चाए रम हो, या ब्रेंडी हो या चाए चरस हो, या गांजा हो चाए वो पिया गया हो लिक्विड वाइज या फूगा गया हो अगर उससे नशा आता है, तो ये हराम है अल्ला के रसूल फरमाते है मुमस्ताओस इबने माजा में वो इबने मत्री, चैप नमबर 30 वो फरमाते है कि अगर कुछ चीज आपको नशा देती ये बड़ी कॉंटिटी में वो छोटी कॉंटिडी में भी हराम है तो चरज गांजा सब हराम है आपका सवाल था है कि पीना पीना के मुराद चरज पीना हराम नशा है सिगरेट पीने का जवाब जरा डिफरेंट हरिगा सिगरेट पीने का जवाब अलग है जहां तक कि चरज गांजा फूकना या नशा ब्रांडी या आता एक हमर के अंदर हराम में जहां तक सिगरेट पीने का सवाल है पहले उल्मा ये खहते थे कि ये मखरू है तो कि हदीस है अल्ला के रसूल की कि जब आप नमास पनने जाते हैं तो जब कांदा प्यास खाते हैं तो सांस में बद्बू आती है इसी तरीके से सिगरेट पीने से बद्बू आती है तो मखरू है लेकिन अभी साइन्स एडवांस होने के बाद पता लगता है कि शिगरेट पीने से अपने कबर मत खो दो यह महरा है अपने हाथ से अपनी तबाही खुद मत करो तो इससे पता चलता है कि स्विसाइड आत्मत क्या करना हराम है आज साइंस बढ़ने के बाद तरक्य करने का पता चला कि आफटर अलकोहॉल इस सेकेड मोस्ट डैमेजिंग टो हेल्थ इट इस सिग्रेट स्मोकिंग इस स्मोकिंग टबैको टबैको इन एनी फॉर्म और डब्लिए एचो के मताबिक हर साल चालीस लाक लोग सिर्फ मरते हैं सिग्रेट स्मोकिंग से तमभाखू से चालीस लाक और इसकी कई बिमारिया है आप में तकरीर सुन सकते डाइटरी लॉज अफ इसलाम इसलिए चार सो से ज्यादा फत्वे है मिसर में साओधी अरेबिया में कई उल्मा के जो कहते है कि सिग्रेट पीना स्लो पॉईजनिंग